फिल्म मूवी हिट हो ना हो ये तो खैर पब्लिक के ऊपर छोड़ दो, लेकिन जहां तक रंग की बात है तो दाल हर तरह की खानी बंद कर दे जितने भी अंधभक्त हैं। ये सब फालतू फंड की बातें हैं यार। आइसक्रीम खानी बंद कर दो, भगवा कलर की है। दाल खानी बंद कर दो, भगवा कलर की है। बेतुकी बात कर रहे हो।
तो विरोध कर रहे कौन लोग हैं फिर?
अरे ये जो विरोध कर रहे हैं आरएसएस के थाली के चट्टे बट्टे हैं।
कह रहे हैं कि अब हिंदुत्व की बचाने की वक्त आ गया है, खतरे में है।
किस भगवा वाले की माँ भाग गई या बहन भाग गई या बेटी भाग गई, बताओ किस किस का भाग गई।
आपकी बातों से भी लोगों की भावना आहत होगी, पता है आपको?
बेतुके पर्सन के बेतुके ही जवाब दिए जाते हैं।
भगवा बिकनी आप कह रहे हैं हम देखने जाएंगे।
डर यार, भगवा बिकनी क्या होता है फालतू की
दीपिका पादुकोण ने नहीं पहना है।
पहनने दो ना, आपका क्या जा रहा है?
नहीं, अपमान नहीं है, भगवा का अपमान नहीं है।
अरे इससे पहले कोई हीरो हीरोइन नहीं पहनी, हेमा मालिनी नहीं पहनी है, है ना?
2014 के पहले का मामला है, आप बताइए ना।
अच्छा मतलब अब हिंदू बने हो, इससे पहले मुसलमान थे? क्या उल्टी सीधी पर्सन पूछ रहे हो?
नमस्कार, मैं DanishAnzar और आप देख रहे हैं पीआरबी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए धनेश्वर महतो हैं, जो कि मीडिया के सामने बेबाकी से अपनी बात का जवाब देते हुए नजर आते हैं सवालों का। इनसे बातचीत करेंगे पठान मूवी को लेकर, जिस तरह से विवाद जो है बढ़ता ही जा रहा है, कैसे देख रहे हैं? लोग कह रहे हैं कि 100 करोड़ जो सनातनी है एकजुट हो गए और, अ, मूवी हिट नहीं हो पाएगा।
कोई सौ करोड़ नहीं हो गया। कुछ अंधभक्त और जो राष्ट्र विरोधी व्यक्ति हैं उन्हें मैं राष्ट्र विरोधी बताता हूं। जो राष्ट्र के अंदर आतंक फैलाने का काम करे, हंगामा करने का काम करे, उसे राष्ट्र विरोधी कहते हैं हम, और असामाजिक तत्व भी कहते हैं। तो उन व्यक्तियों से कुछ नहीं उखड़ने वाला है। फिल्म मूवी हिट हो ना हो ये तो खैर पब्लिक के ऊपर छोड़ दो, लेकिन जहां तक रंग की बात है तो दाल हर तरह की खानी बंद कर दे जितने भी अंधभक्त हैं, क्योंकि हर दाल का रंग किसी ना किसी कलर से मैच खाता है और हर रंग, जैसे पीला रंग है गणेश जी को चलता है, भगवा रंग है श्री कृष्ण के भक्त हैं, लाल रंग है माता दुर्गा का रंग है, काला रंग है शनिदेव का है, काली जी का है। तो कहने का मतलब है हर रंग कहीं ना कहीं किसी ना किसी देवी देवता को ऊपर चढ़ाया जाता है। क्या ना चढ़ा?
besharam rang बोलेंगे तो चल जाएगा,
besharam rang किसको बोला गया?
बिकनी भगवा में बिकनी पहनेंगे लोग,
अरे क्या कहा उसने कि ये जो बिकनी पहना हुआ है मैंने भगवा का, ये besharam rang है? कहीं गाने में ऐसा लग रहा है?
तो विरोध क्यों हो रहा फिर इतना?
अरे यार हिंदू मुसलमान करना है ना, ये विरोध है। यहां तो मकसद है हिंदू मुसलमान करेगा तो 2024 में चुनाव लड़ेगा ना।
तो इसमें मोदी जी कहाँ से आ गए, राजनीति कहाँ आई इसमें?
अगर मोदी जी नहीं है तो मोदी जी एक्शन क्यों नहीं लेते? मोदी जी नहीं है तो एक्शन लेना चाहिए। एक बारी बोलते कि खामोश, कोई नहीं बोल सकता इस मैटर के ऊपर। शत्रुघ्न सिन्हा का डायलॉग।
अरे तो, तो हिंदू अपमान सहता रहे, बॉलीवुड जिहाद फैला रहा है।
तो खाम कहां पे अपमान हो गया हिंदू का? किस हिंदू का अपमान हो गया भाई? मैं तो कहीं नहीं देख रहा कि कहीं किसी का अपमान है। जो साधु संत इसका विरोध कर रहा है वो साधु संत है कहां?
सबसे पहला नंबर, साधु संत बहुत शांत होते हैं, वो नफरती बातें साधु संत कभी नहीं फैलाते। और वो तो जो साधु बोल रहा है कि मैं उसको जला दूंगा, मार दूंगा, वो तो भैया जल समाधि लेने वाला था, तो बाहर क्या कर रहा है? वो जल में जाए पहले,
परमहंस महाराज की बात कर रहे हैं।
वही बोल रहा था ना। तो वो तो बोला था कि अगर इसमें हमको क्या कहते हैं ये ताजमहल में घुसने नहीं दिया तो हम जल समाधि ले लेंगे, तो ले लेना चाहिए था।
तो इसमें मोदी जी का क्या रोल है? आप बार बार जो है राजनीति को टारगेट करती है, तो बॉलीवुड का मामला है, संतों का मामला है, सनातनियों का
देखिए, सरकार हम लोग क्यों चुनते हैं? सरकार इसलिए चुनते हैं कि देश को बेहतर से चलाए। जहां पे गलत दिशा में जनता जा रही है उसके ऊपर सख्त निर्णय लेके उसको टाइट करे। अभी कल गुजरात के अंदर एक सिनेमा हॉल को तोड़ दिया गया है, तो ये गलत है ना?
तो आक्रोश है ना, तो बॉलीवुड इस तरह की मूवी ना बनाए ना।
किसका आक्रोश है? अरे सुनो यार, बजरंग दल
शाहरुख खान क्यों इस तरह की मूवी बनाते हैं? आमिर खान क्यों इस तरह की मूवी बनाते हैं?
भैया कौन सी मूवी खराब बना दिया? कोई मूवी नहीं खराब बना दिया।
अरे भगवा रंग को besharam rang कहेंगे।
फिर वही उल्टी सीधी।
अब हिंदू है कि आपके हिंदुत्व पे सवाल उठेगा अब।
कौन सा?
हाँ,
क्या हिंदू, क्या हिंदू है?
अब असली हिंदू भी है कि नहीं है? आप भगवा के साथ नहीं खड़े हैं,
हाँ, ये तो दशहरे के अंदर दुर्गा पूजा में मेरे पास आ जाओ तो आपको पता चल जाएगा। जो धर्म की आड़ में हंड्रेड परसेंट हूं।
सनातनी है कि नहीं है, आप ये बताएं पहले। तो भगवा के साथ क्यों नहीं खड़े हैं?
किस भगवा क्या है?
हाँ,
क्या है भगवा?
क्या है भगवा, आप बताएं ना क्या है?
तो ये तो आप बताइएगा ना, भगवा के साथ नहीं खड़े हैं, क्या है भगवा? भगवा एक कलर है।
अरे सनात कल, कलर है तो सनातनी सनातनी लोग पहनते हैं, साधु संत पहनते हैं।
अरे वो साधु संत तो सफेद वस्त्र नहीं पहनते, नहीं पहनते। और यदि मैं आपको सफेद वस्त्र में दिखा दूं साधु संतों को, तो ये सब फालतू फंड की बातें हैं यार। भगवा एक कलर है। आइसक्रीम खानी बंद कर दो, भगवा कलर की है। दाल खानी बंद कर दो, भगवा कलर की है। बेतुकी बात कर रहे हो। हल्दी मसाले सब खाने बंद कर दो।
तो ये जो विरोध कर रहे कौन लोग हैं फिर? भावना तो आहत हुई है ना।
ये अरे ये जो विरोध कर रहे हैं आरएसएस के थाली के चट्टे बट्टे हैं, विश्व हिंदू परिषद के, बजरंग दल ये कौन है? भारतीय जनता पार्टी का ही तो एक हिस्सा है, और कौन है? आप समझ ही नहीं रहे इस चीज को, बार बार वही बात आप कह रहे हो।
कह रहे हैं कि अब हिंदुत्व की बचाने की वक्त आ गया है, खतरे में है लोग, इस तरह से बात कर रहे हैं।
किस भगवा वाले की माँ भाग गई या बहन भाग गई या बेटी भाग गई, बताओ किस किस का भाग गई, किसका भाग गई?
आपकी बातों से भी लोगों की भावना आहत होगी, पता है आपको?
हम्म
आप जिस तरीके की बातें कर रहे हैं उससे ही भावना आहत हो जाएगी।
यार बेतुके प्रश्न के बेतुके ही जवाब दिए जाते हैं।
खुद ही को कर बुलंद इतना, खुदा बंदे से आके पूछे बता तेरी रजा क्या है। अपने आप को मजबूत करें। आप मोदी जी आए हैं ना तो 20 करोड़ का डर दिखा रहे हैं 110 करोड़ वाले को।
ये आप लोग के हर बीच में मोदी जी कहाँ से आ जाते हैं? बात पठान पे हो रही है, संतों पे हो रही है, मोदी जी आ जाते हैं।
मोदी जी इसलिए आ जाते हैं कि जिस देश का राजा ही कलर देख के पहचान लेता है कि किस जाति धर्म का है, तो कौन फैला रहा है नफरत? मोदी जी तो फैला रहे हैं ना। अरे 2017 के यूपी चुनाव में आपको याद होगा कि ये कलर क्या कहते हैं, कब्रिस्तान और शमशान घाट के ऊपर भाषण मोदी जी ही दिए थे ना, मैंने तो नहीं दिया था।
आप लोग ही कहते थे मंदिर नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, मंदिर का डेट आ गया 1 जनवरी 2024 को उद्घाटन हो जाएगा राम मंदिर का।
कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होगा, और होगा तो कोई एहसान नहीं करेगा।
हम्म।
चौदह हजार करोड़ रुपया पी के बैठे हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग उन्नीस सौ बानवे का घोटालों की सरकार।
आप लोग को यही दिक्कत है कि हिंदुत्व के लिए काम करते हैं तो आप लोग को मिर्चाई लग जाता है।
क्या हिंदुत्व के लिए काम कर दिया है?
14 के बाद हिंदुत्व मजबूत नहीं किए हैं।
हम्म? क्या मजबूत हुआ है? साला एक नेपाल जैसा देश हमारे सैनिक को मार के चला गया, हमारे नागरिक को मार के चला गया, यही मजबूत हुआ है। चाइना घुस के हमारे बीस जब जवान को शहीद करके चला गया। मोदी जी बोलते हमारे देश में कोई घुसा नहीं, हमारे देश में कोई पोस्ट कब्जा हुआ नहीं, तो ये बीस जवान हमारे शहीद कैसे हो गए? कैसे हो गए?
ठीक है, ये बताइए शाहरुख खान को आप देशभक्त मानते हैं?
देश का एक एक नागरिक देशभक्त है, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, एक एक व्यक्ति का भारत की आजादी में योगदान है।
तो शाहरुख खान जो लोग कह रहे हैं जिहाद फैलाते हैं वहां से, बॉलीवुड से, अब बॉलीवुड का बाइकआउट क्यों हो रहा है फिर?
कौन बाय-, बाइकआउट कर रहा है?
सब बाइकआउट करे, कह रहे 100 करोड़ एकजुट हो गया।
आपने किया? आपने किया?
आप सनातनी हैं, 100 करोड़ कह रहे, आप साधु संतों की बात नहीं मानते हैं।
आप, आप क्या हैं? आप, आप मुस्लिम हैं?
हाँ, मुस्लिम है हम तो।
हाँ, आप मुस्लिम हैं?
हाँ।
कौन से धर्म से हैं? मुस्लिम हैं। और झूठ बोलने को नहीं मिला
अच्छा, ये, ये, ये बताइए, आपको नहीं लगता है कि बॉलीवुड जिहाद का अड्डा है?
महाराज।
शाहरुख खान, आमिर खान जैसे लोग जो है जिहाद फैलाते हैं, हिंदू धर्म का अपमान करते हैं।
कहीं भी जिहाद नहीं है, ये सब मैं नहीं मानता इन चीज़ों को।
अच्छा, आपकी भावना आहत नहीं हुई इससे?
मेरी कोई भावना नहीं है, मैं सनातन धर्म का हूँ, सनातन धर्म पे पूरा विश्वास करता हूँ और उसी के नक्शे कदम पे चलता हूँ। लेकिन नफरती बातें, सनातन धर्म अमन शांति का धर्म है, नफरती धर्म नहीं है हमारा।
तो कैसे सनातनी है आपकी भगवा बिकनी आप कह रहे हैं हम देखने जाएंगे।
डर यार, भगवा बिकनी क्या होता है फालतू की
हम्म। तो दीपिका पादुकोण ने नहीं पहना है
पहनने दो ना, आपका क्या जा रहा है? कुछ जा रहा है क्या?
तो अपमान नहीं, अपमान नहीं है, भगवा का अपमान नहीं है।
इससे पहले, अरे इससे पहले कोई हीरो हीरोइन नहीं पहनी, हेमा मालिनी नहीं पहनी है? नहीं पहनी है, भारतीय जनता पार्टी में है ना।
तो 2014 के पहले का मामला है, अब बताइए ना।
अच्छा, मतलब अब हिंदू बने हो, इससे पहले मुसलमान थे? 2014 के बाद हिंदू बने हो, इससे पहले मुसलमान थे, अपने आप को मानते हो? क्या उल्टी सीधी प्रश्न पूछ रहे हो यार।
मतलब ठीक है, लोग भगवा में डांस करे, बिकनी पहने, आपके अनुसार सब ठीक है।
भैया सभी रंग में कपड़े बनते हैं, सदियों से बनते आए हैं। हर व्यक्ति को आज़ादी है हर रंग पहनने का, हर नाच गान करने का, इससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
चलिए, तो ये हमारे साथ जो है धनेश्वर महतो थे, जो कि तमाम सवालों का जो है बड़ी बेबाकी से यहाँ पे जवाब दे रहे थे। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो से बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।